हेलो एब्रिवन गुड बॉनिंग स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल में ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें बालों की देखवाल कैसे करें तो इसमें नमबर फर्स टिप्स है नहाने के बाद ज्यादा देड़ तक बालों को तॉलिये में लपेट कर ना रख क्योंकि ऐसा करने से बालों की जड़े कमजोर हो जाती है और बालों की चमक भी खोने लगती है तो जब भी आप नहाने के बाद बाल अगर तॉलिये में रखते फ्रेंट ज्यादा देड़ तक लपेट के तो आपको ऐसा नहीं करना है इससे बालों की जड़े कमजोर होती ह और जो बालों की प्राकृतिक चमक रहती है वो भी खोने लगती है नेक्स्ट टिप से सब्ता में एक बार बालों की जड़ों में प्याज के रसे मसाद जरूर करें इससे बाल जड़ना बंध हो जाते हैं अगर हेरफॉल ज़्यादा हो फ्रेंड तो ये वाला नुष्का बहुत ज़्यादा प्रियोग में लाया जाता है बालों के लिए इसमें आपको एक प्याज लेना है उसको अच्छी तरह से पीश के प्याज का रस निकालना है और इस पेश्ट को बालों की जड़ों में लगाना है इससे एरफॉल कम होता है नेक्स टिप्स है अपने खाने में विटामिन सी यूथ फ्रूट्स जैसे आम, लाज, संत्रा, नीबू और दही आदी जरूर सामिल करें ये बालों की हैल्थ के लिए काफी लापकारी होते हैं विटामिन सी एक अच्छा स्रोथ माना जाता है बालों की कियर के लिए यानि कि बालों की देखवाल में एक बहुती इंपोर्टन टिप्स तो अपने खाने में विटामिन सी यूथ फ्रूट्स जैसे संत्रा, नीबू, आमला और दही ये आपको ज़्यादा यूज करने है खाने में इससे बालों की हेल्थ को काफी लाप मिलेगा सब्ता में एलोवेरा जल से बालों की मसाज जरूर करें क्योंकि एलोवेरा जल के पोसक तत्वा बालों में रूसी को कम करते हैं इससे बालों में प्राकर्तिक चमक भी बनी रहती है तो एलोवेरा जल सभी के घरों में पाया जाता है तो आपको एलोवेरा जल से भी बालों में मसाज करना है इसे बालों में रूसी यानि डेंडरा कम होता है और बालों की जो उप्रापर तक चमक रहती है वो भी बने की रहती है साइनिम, नेक्स टिप्स है, रात खो सोते समय अपने बालों में शर्ट्सों के तेल से मसाज जरूर करें, इसे बाल मुलायम रहते हैं और अगर दिन भर की ठाकान की वज़़ा से सड़ध हो रहा हो, तो सरदर्ध भी ठीक हो जाता है तो अगर आपका सर्दर दो रहा है तो सर्टों के तेल से मसाज कीजिए इससे दो फाइदे होंगे एक तो बालों की जड़ों को भी पोसर मिल जाएगा और जो आपका सर्दर दो रहा है वो भी ठीक हो जाएगा नेक्स टिप से बालों में सैंपू कम से कम प्रियोग करें ज्यादा सैंपू करने से बालों की जड़ें कमजोर हो जाती है तो डेली सैंपू नहीं करना चाहिए हफते में एक या दो बार सैंपू यूज करना चाहिए बालों में ज्यादा सैंपू यूज करने से बालों की पेस्ट बना कर लगाएं क्योंकि दही में पाए जाने वाला एसेड बालों की रोमों को खोल कर चड़ों से मैल लिकालता है और अंडे में पाए जाने वाले पोसक तक्त्व जिसे प्रोटीन, सेलफर, लोहा, शेलेनियम बालों को पोशन देते हैं जिसे बालों की लंबाई ब बहुत जल्दी जड़ने लग जाते हैं और बालों की जड़े भी कमजोर होती है तो आज के टिप्स आपको कैसे लगे फ्रेंड्स कॉमेंट में बताईए और वीडियो देखने के लिए थैंक्यू शो मैच